Assalamoalaikum, मैं हूं Bushra और आप देख रहे हैं Bushrascoaching। तो जैसे कि हमने पीछे वीडियो में क्या किया, हमने फाइव क्वेश्चन सॉल्व कर लिए थे। अब हम लोग सिक्स क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। हमारे पास क्वेश्चन नंबर सिक्स है एन प्लस वन और डिवाइड बाय एन स्क्वायर और अंडर रूट एन है। तो अगर किसी चैनल किसी ने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो सबसे पहले Subscribe करें। अच्छा, यहाँ पर क्या है हमारे पास जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है इसको हम लोग लिमिट कंपैरिजन टेस्ट से सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, लिमिट कंपैरिजन टेस्ट टेस्ट लेंगे, जिसमें हमारे पास जो गिवन सीरीज़ है वो हमारे पास है n plus one n square under root n. ठीक है, तो अगर हम लोग अपनी सपोज इस सीरीज़ जो बी एन है अगर हम लोग वो बनाएंगे तो यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर वन एन है और यहाँ पर हमारे पास एन स्क्वायर है, इधर भी वन बाई टू है। तो अगर हम लोग देखें तो थ्री बाई टू आता है। तो हम लोग जो अपनी गिवन सीरीज़ है वो हम लोग क्या ले लेंगे, एन की पावर ले लेंगे थ्री बाई टू। ठीक है, थ्री बाई टू मैंने गलती से एन लिख दिया। अच्छा, थ्री बाई टू ले लेंगे। अब लिमिट कंपैरिजन टेस्ट है तो जाहिर बात है a n divide limit n goes to infinity a n divides b n. ठीक है, तो ए एन हमारे पास क्या है, n plus one n square under root n, divide करेंगे one by n three by two से। अगर हम लोग इसको सिंप्लीफाई करेंगे, यहाँ पर लिमिट भी आती है, ठीक है, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, हमारे पास आएगा एन प्लस वन, इनको और इनको अगर हम लोग थोड़ा सा सिंप्लीफाई करें तो हमारे पास आ जाएगा डिवाइडेड बाय एन। ठीक है, अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो हमें सिंपली पता है एन डिवाइड बाय एन से क्या होता है और वन बाय एन, इसको अगर हम लोग अलग अलग लिख दें तो ये बहुत ही सिंपल काम है, हम लोग पीछे बहुत दफ़ा कर चुके हैं। एन डिवाइड एन से हमारे पास वन आता है और जब हम लोग लिमिट पुट कर दें वन बाय एन पे तो हमारे पास क्या आएगा, ज़ीरो। तो वन प्लस ज़ीरो से हमारे पास क्या आता है, वन आता है, which is greater than zero. तो जब ग्रेटर देन ज़ीरो है तो अब हम लोग क्या करेंगे, ए एन और बी एन को देखेंगे कि वो कन्वर्ज करता है या डाइवर्ज करता है। तो ये जो बी एन है ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास है कन्वर्ज, क्योंकि अकॉर्डिंग टू पी सीरीज़, ठीक है ना, पी सीरीज़ से ये थ्री बाई टू हमारे पास ग्रेटर देन वन है, p is greater than one, तो ये हमारे पास क्या हो गई, ये हमारे पास कन्वर्ज सीरीज़ हो गई। और अगर हम लोग इसको भी देखें तो ये भी कन्वर्ज सीरीज़ है, इसको सिंप्लीफाई करना होगा। ठीक है, तो ये दोनों हमारे पास क्या है, कन्वर्ज सीरीज़ है। तो जब ये दोनों कन्वर्जेस हैं और हमारे पास लिमिट वैल्यू भी कन्वर्ज की आ रही है तो लिमिट कंपैरिजन टेस्ट से ये वाला क्वेश्चन क्या हो गया, ये हमारे पास हो गया कन्वर्ज। तो this this series converges by limit comparison test, LCT। ठीक है, मैंने इधर भी शॉर्ट फॉर्म लिख दिया एलसीटी। ठीक है, वो था डीसीटी, ये था एलसीटी। सही है, अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारे पास, सीरीज गिवन है एन और divide by three n plus one और होल पे पावर क्या है, एन है। तो अगर हम लोग इसको कंपैरिजन टेस्ट से यानी डीसीटी से सॉल्व करें, according to D C T, direct comparison test. तो हमारे पास जो गिवन सीरीज़ है वो है हमारे पास n divide by three n plus one and whole power क्या आती है, एन आती है। अगर हम लोग इसको देखें तो हमारे पास जो सपोज सीरीज़ है यानी बी एन सीरीज़ है वो क्या हमारे पास क्या होगी, हम लोग अगर एन और थ्री एन को लेंगे तो वो हमारे पास क्या आएगी, वन बाई थ्री आएगी। तो हम लोग सिंपली इधर वन बाई थ्री लिख देंगे, ठीक है, और पावर क्या हो जाएगी, एन हो जाएगी। तो ये डायरेक्ट कंपैरिजन टेस्ट है, तो जाहिर बात है हम लोग बी एन को देखेंगे। अगर बी एन को आप देखें तो ये हमारे पास क्या बन रही है, ये हमारे पास ज्योमेट्रिक सीरीज बन रही है, सही है ना। ये हमारे पास क्या है, geometric series, and geometric series always converges, ठीक है ना, ऑलवेज कन्वर्जेस। तो जब ये कन्वर्ज कर रही है तो अगर हम लोग इसमें वैल्यूज़ पुट करना स्टार्ट करें तो ये हमारे पास क्या होगी, ये हमारे पास छोटी सीरीज़ होगी और ये हमारे पास बड़ी सीरीज़ होगी। तो ए एन हमारे पास क्या है, less then equal to B N. तो ये हमारे पास क्या कंडीशन है, ये हमारे पास कन्वर्ज की कंडीशन है। The given series converge, converges by direct comparison test, ठीक है। तो ये हमारे पास डायरेक्ट कंपैरिजन टेस्ट से क्या हो गई, कन्वर्ज हो गई। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर एट हमारे पास क्या है, वो है हमारे पास सीरीज गिवन है one by one divide N under root, पूरा होल अंडर रूट है एन क्यूब प्लस टू। तो अगर हम लोग इसको लिमिट कंपैरिजन टेस्ट से करें यानी एल सी टी से करें तो हमारे पास क्या होगी, ए एन सीरीज़ हमारे पास होगी one by under whole under root N cube plus two. इसी के अकॉर्डिंग अगर हम लोग अपनी बी एन सीरीज़ बनाएं तो बी एन सीरीज़ को हम लोग किस तरह बनाएंगे, ये थ्री है अंडर रूट है, तो हम क्या करेंगे इधर one by N three by two ले लेंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर क्या है थ्री भी है और थ्री बाई टू सबसे बड़ी वैल्यू आ रही है। तो हम लोग क्या करेंगे, ये वाली सीरीज़ बना लेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास क्या है, एल सी टी है, तो जाहिर बात है एल सी टी में हम लोग क्या करते हैं, limit A N divides B N. तो यहाँ पर क्या करेंगे, ए एन को डिवाइड करेंगे बी एन से। तो अगर हम लोग इसको यहाँ पर पुट करें whole under root three plus two one और एन थ्री बाई टू, तो यहाँ से हमारे पास क्या आएगा, अच्छा यहाँ पर लिमिट भी है, मैं हमेशा लिखना भूल जाती हूँ क्योंकि मैं बीच में बातें कर रही होती हूँ, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या आएगा, तो हम लोग इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास आएगा whole under root N square plus two और नीचे आ जाएगा एन क्यूब, यहाँ पर भी एन क्यूब ही आएगा, हाँ दोनों में एन क्यूब है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर भी क्यूब है यहाँ पे। अच्छा तो ये क्या हो गया, ये हमारे पास <clears throat> एन क्यूब प्लस टू और ये हमारे पास हो गया डिवाइड्स एन क्यूब, ठीक है। तो ये हमारे पास हो गया, यहाँ पर हमारे पास लिमिट कंटिन्यू है। तो अगर हम लोग इसको सिंप्लीफाई करें तो हमारे पास क्या आएगा, एन क्यूब और एन क्यूब से हमारे पास आएगा यहाँ पर लिमिट पहले लिख देते हैं, एन क्यूब एन क्यूब से वन आएगा plus two divides n cube. Two divides n cube से हमारे पास क्या आएगा, अगर हम लोग लिमिट पुट करेंगे तो ज़ीरो आएगा, तो अंडर रूट में हमारे पास क्या आ जाएगा, वन। तो हमारे पास जो होल बचा वो हमारे पास क्या वैल्यू आई, वन I, which is greater than zero. Greater than zero तो आ गया, ठीक है। अब हमें ए एन और बी एन को देखना है कि वो उनमें से कोई डाइवर्ज तो नहीं कर रहा। तो अगर हम लोग बी एन को देखें, बी एन, तो अकॉर्डिंग टू पी सीरीज़, ठीक है ना, अकॉर्डिंग टू पी सीरीज़ ये हमारे पास क्या करती है, ये हमारे पास कन्वर्ज करती है, क्योंकि हमारे पास इसकी पावर क्या है, three by two which is greater than one. और जो हमारे पास गिवन ये वाली सीरीज़ है ये भी कन्वर्ज करती है। तो जब ये दोनों कन्वर्ज करती हैं और वैल्यू हमारे पास वन आती है which is greater than zero, तो द गिवन सीरीज़ हमारे पास क्या है, the given series converge by L C T, direct comparison test, ठीक है। ये तो हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर एट। अब क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन में हमारे पास दो नेचुरल लॉग गिवन है, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमारे पास क्या है, वन डिवाइस नेचुरल लॉग और नेचुरल लॉग एन, तो दो नेचुरल लॉग हो गए। हम लोग क्या करेंगे, इसको कंपैरिजन टेस्ट से, कंपैरिजन टेस्ट से सॉल्व करेंगे। तो ए एन हमारे पास क्या है, ए एन है हमारे पास वन नेचुरल लॉग और नेचुरल लॉग एन। तो अगर हम लोग इसी के सपोजेज हमारी बी एन सीरीज़ बनाएं तो हम लोग को क्या बनाएंगे, अगर हम लोग नेचुरल लॉग का ले लेंगे तो हमारे पास एन आएगा, तो हमारे पास वन बाय एन सीरीज़ आ रही है। अब अगर हम लोग बी एन सीरीज़ को देखें तो वो हमारे पास क्या होती है, वो हमारे पास हार्मोनिक सीरीज़ है। एंड हमें पता है कि हार्मोनिक सीरीज़ ऑलवेज डाइवर्जेस, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या करती है, डाइवर्ज करती है। और अगर हम लोग इन दोनों को कंपैरिजन करें तो ए एन सीरीज़ हमारे पास ग्रेटर है बी एन सीरीज़ से। तो जब हमारे पास ग्रेटर और equal than B N series है तो ये हमारे पास क्या हो गई, द गिवन सीरीज़ क्या हो गई, diverge. The given series diverges by D C T, direct comparison test, ठीक है। तो ये हमारे पास कंपैरिजन टेस्ट से ये डाइवर्ज हो गई। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर टेन में भी हमारे पास नेचुरल लॉग गिवन है। तो इसमें क्या है हमारे पास, इसमें है one divides natural log n और होल पावर टू है। इसे हम लोग क्या करेंगे, एल सी टी से सॉल्व करेंगे, यानी लिमिट कंपैरिजन टेस्ट से सॉल्व करेंगे। तो अच्छा, यहाँ पर हमारे पास ए एन क्या है, ए एन है one by natural log n square है। अगर हम लोग अपना बी एन बनाएं तो नेचुरल लॉग एन है, तो हम लोग अपना B N one by N बना लेंगे, सही है। तो यहाँ पर हम लोग अब लिमिट कंपैरिजन टेस्ट से सॉल्व करेंगे, लिमिट लगाएंगे, A N divides B N, सही है। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, one by natural log n whole square divides one by n. यहाँ पर अगर हम लोग इसको सिंप्लीफाई करें तो हमारे पास क्या आएगा, यहाँ पर हमारे पास आएगा एन डिवाइड्स एन और स्क्वायर आ जाएगी, लिमिट कंटिन्यू रहेगा हमारे पास, ठीक है।
अब अगर हम लोग इसको लिमिट लगाएंगे तो हमारे पास इनडिटर्मिनेट फॉर्म आएगा। इनडिटर्मिनेट फॉर्म के बारे में मैं पीछे बहुत दफ़ा बता चुकी हूँ, ठीक है। तो इनडिटर्मिनेट फॉर्म आएगा तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर डेरिवेटिव यूज़ करेंगे। इसका फर्स्ट डेरिवेटिव निकालेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, हमारे पास आएगा वन और इधर आ जाएगा हमारे पास टू और नेचुरल लॉग एन और इधर आएगा वन बाय एन, ठीक है। ये हमारे पास इसका फर्स्ट डेरिवेटिव हो गया। अब फर्स्ट डेरिवेटिव से वन बाय टू को बाहर निकाल देंगे क्योंकि लिमिट तो वन बाय टू पर वैसे भी अप्लाई नहीं होती, और एन को ऊपर शिफ्ट कर देंगे क्योंकि डिवाइड फॉर्म में है नीचे, तो ये हो जाएगा एन और नेचुरल लॉग एन। अब अगर हम लोग इसमें फिर से लिमिट पुट करें तो भी इनडिटर्मिनेट फॉर्म आएगा, तो इसको एक और बार डिराइव करते हैं, डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो यहाँ पर वन बाय टू हमारे पास कंटिन्यू रहेगा, लिमिट लगाएंगे एक और बार जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, वन बाय एन आ जाएगा। जब वन बाय एन आएगा, हम्म, ये होगा one divides one by N, क्योंकि यहाँ पर वन है, नेचुरल लॉग से वन बाय एन आता है, तो ये क्या होगा, one divides one by N, ठीक है। तो ये हो गया ये। अगर हम लोग इसको शिफ्ट करेंगे ऊपर तो हमारे पास क्या आएगा, लिमिट कंटिन्यू रहेगी, ऊपर आ जाएगा तो मतलब एन हो जाएगा। एन में लिमिट पुट करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, हमारे पास फाइनली इन्फिनिटी आ जाएगी। जब इन्फिनिटी आएगी तो हम अब चेक करेंगे कि हमारे पास जो बी एन सीरीज़ है वो कन्वर्ज करती है या नहीं। तो अगर बी, बी एन सीरीज़ को देखें तो ये हार्मोनिक सीरीज़ है विच इज़ ऑलवेज डाइवर्ज। तो हमारे पास जो गिवन सीरीज़ है, द गिवन सीरीज़ डाइवर्जेस बाय, बाय है ये, बाय लिमिट कंपैरिजन टेस्ट, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में विद मोर क्वेश्चंस। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा और मेरी चैनल को Subscribe और लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you.